हेलो दोस्तों, आशा करता हूँ आप सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आप लोग काफ़ी दिनों से जो है कमेंट कर रहे थे मेरे पास कि सर ITI Copa course के ऊपर जो है वीडियो अपलोड करूँ कि Copa course को करके क्या बेनिफिट है, Copa course को करने के बाद जॉब के ऑप्शन कहाँ कहाँ हैं, प्राइवेट और गवर्नमेंट सेक्टर में अप्रेंटिस के क्या अपॉर्चुनिटी है और जो है इस कोर्स के अंदर क्या सिखाया जाता है, इसके बारे में जो है वीडियो अपलोड करूँ। तो दोस्तों, आज आपके कहने पर जो है मैं वीडियो लेकर आ चुका हूँ ITI Copa course के ऊपर। तो जो भी स्टूडेंट हमारे चैनल पर न्यू आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक करें, क्योंकि दोस्तों आपको ऐसे ही आईटीआई से related information time to time मिलता रहेगा। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों आइए स्टार्ट करते हैं और जानते हैं कि ITI Copa course क्या है। तो देखिए दोस्तों, जो आपका ITI Copa course जो है एक नॉन इंजीनियरिंग ट्रेड है, क्योंकि आपको पता है कि आईटीआई के अंदर ना दो तरह के जो है आपके ट्रेड चलते हैं, एक होता है इंजीनियर ट्रेड, दूसरा होता है नॉन इंजीनियर ट्रेड। तो ये आईटीआई में की जो है नॉन इंजीनियर ट्रेड है, जिसमें क्या होता है छात्रों को कंप्यूटर और हार्डवेयर से जुड़े बेसिक ज्ञान पढ़ाया जाता है। इसके अंदर जो कंप्यूटर से रिलेटेड और जो हार्डवेयर से जुड़े बेसिक जो है नॉलेज जो है आपको दी जाती है, जिसमें computer hardware and software, coding या प्रोग्रामिंग भाषा, बेसिक कंप्यूटर जैसे M S M S Word, M S Excel, PowerPoint, इसके साथ ही छात्रों को डाटा एंट्री का कार्य भी सिखाया जाता है। तो इसके अंदर ना दोस्तों आपको बेसिक जो कंप्यूटर के अंदर होती है ना, जैसे हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर, कोडिंग, प्रोग्रामिंग भाषा, ठीक है ना, जो कंप्यूटर की जैसे भाषा होती है, जैसे एक सी, एक आपकी जावा लैंग्वेज होगी, सी वी वी होगी, तो ये लैंग्वेज वगैरह जो बेसिक जो लैंग्वेज है, या फिर जो इसके अंदर जो एम एस वर्ड है, एम एस ऑफिस है, एम एस एक्सेल है, जो पावर पॉइंट है और जो है डाटा एंट्री का जो कार्य होता है, ये सारा कुछ जो है आपको इस कोर्स के अंतर्गत सिखाया जाता है। ठीक है दोस्तों, I hope समझ गए। अब बात करते हैं दोस्तों इसके ड्यूरेशन की कि ये जो है कोर्स कितने साल का होता है। ठीक है, तो देखिए दोस्तों ये कोर्स जो है वन ईयर का ट्रेड होता है इसके अंदर। ठीक है, एनुअल ही एग्ज़ाम होती है, पहले सेमेस्टर वाइज होता था, लेकिन अब पिछले तीन चार सालों से ये एनुअल वाइज होता है, यानी साल में सिर्फ एक बार ही एग्ज़ाम होते हैं। ठीक है, और एग्ज़ाम मोड की अगर बात करें तो सीबीटी एग्ज़ाम होते हैं दोस्तों इसके अंदर। पहले जो है ओवरमार्क बेस एग्ज़ाम होते थे, लेकिन अब जो है सीबीटी एग्ज़ाम होते हैं, कंप्यूटर बेस एग्ज़ाम होते हैं, जिसके अंदर एमसीक्यू क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। ठीक है, आपका यहाँ पर लिखने का नहीं होता है एग्ज़ाम, सिर्फ आपको एमसीक्यू क्वेश्चन पूछे जाते हैं और टिक मार्क होता है। आप कई सारे स्टूडेंट कहते हैं कि जो ITI Copa है ना, उसके अंदर एडमिशन लेने का प्रोसेस किया है या एडमिशन टाइमिंग क्या है। तो देखिए दोस्तों, आप एडमिशन का जो आपका टाइमिंग है ना, जो स्पेशली जो दिल्ली आईटीआई है, दिल्ली आईटीआई के अंदर जो आप अगर एडमिशन लेना चाहते हैं आपको कोपा के अंदर, तो आपको मई जून में जो है इसके फॉर्म निकलते हैं और फॉर्म आपको सबसे पहले फिल करना होता है, फिर जो इसकी मेरिट लिस्ट बनती है, फिर उसके हिसाब से जो है कॉलेज के अंदर नाम आता है, तब जो है उन्नीस सौ रुपये जो है आपको फ़ीस पेमेंट करनी पड़ती है, फिर जो है आपका एडमिशन हो जाता है, ठीक है। तो ये प्रोसेस हुआ दिल्ली आईटीआई के अंदर, ये ITI Copa course को करने का ये प्रोसेस है, ठीक है दोस्त, समझ गए। आगे चलते हैं दोस्तों। देखिए दोस्तों, अब जो है विच बोर्ड, यानी दो बोर्ड होती हैं आपके जो है इस कोर्स के अंदर, एक होता है एनसीबीटी और दूसरा होता है एससीवीटी, ठीक है। पहले एनसीबीटी के फुल फॉर्म समझिए, national council for vocational training होती है, ठीक है, और एससीवीटी की होगी state council for vocational training. अब दोस्तों जो आपकी एनसीबीटी और एससीवीटी में ना काफ़ी ज़्यादा जो है स्टूडेंट जो है डाउट होते हैं, तो वो डाउट भी आज क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो दोनों को समझते हैं। देखिए स्टूडेंट, जैसे सपोज कीजिए एक स्टूडेंट है जिसने दिल्ली से जो है एनसीबीटी में जो है ITI course Copa किया, ठीक है। कोर्स कोपा करने के बाद जो है जब वो उसकी Copa course कंप्लीट हो जाती है तो वो जॉब के लिए जो है अप्लाई करता है। तो अगर जैसे किसी जैसे यूपी जैसे उसने दिल्ली से जो है ये कोर्स को कंप्लीट किया, अगर जो है कोई आपकी वैकेंसीज़ हैं वो जो है उत्तर प्रदेश में निकली है या हरियाणा में निकली हुई है या फिर जो है आपका वो झारखंड में निकली हुई है, बिहार में निकली हुई है, तो अगर यहाँ पर जो है ये वैकेंसीज निकली हुई है और अगर उसने एनसीबीटी से जो है ITI Copa का कोर्स किया हुआ है तो वो इजी तरीके के लिए इजी तरीके से जो है वो कहीं पर भी जो है वैकेंसी निकलेगी तो वो अप्लाई कर सकता है, ठीक है। लेकिन अगर वही बात करें, एक स्टूडेंट है जिसने जो है दिल्ली से एससीवीटी किया और जो है उसने ITI Copa course किया एससीवीटी से, तो वो स्टूडेंट जो है अदर स्टेट में जितनी भी जो वैकेंसीज निकलेगी ना उसके अंदर वो अप्लाई के लिए एलिजिबल नहीं हो। वो सिर्फ दिल्ली स्टेट के अंदर जो वैकेंसीज निकलेगी ना तो वो ओनली सिर्फ दिल्ली के अंदर ही अप्लाई कर सकता है, ठीक है। तो I hope कि आप लोग समझ गए होंगे इन दोनों का डिफरेंस। आगे चलते हैं दोस्तों। आगे है दोस्तों आपका क्वालिफिकेशन। अगर क्वालिफिकेशन की अगर बात करते हैं तो आपका इसके अंदर टेंथ पास आउट होना चाहिए और टेंथ क्लास में मैथ एंड साइंस सब्जेक्ट होना चाहिए और आपका फिफ्टीन परसेंट मार्क्स से जो है आप पास होना चाहिए, फिफ्टी परसेंट मार्क्स से जो है आप लोग पास होने चाहिए। और एक चीज़ और है दोस्तों, इसकी अगर हम एज की अगर बात करते हैं तो मिनिमम जो आपकी एज है ना एडमिशन लेने की आईटीआई के अंदर वो चौदह ईयर है और मैक्सिमम जो आपका एज है वो आपका है चालीस ईयर, ठीक है।
तो ये जो है एज की जो है एलिजिबिलिटी है। नेक्स्ट आगे चलते हैं, विच कॉलेज, दो कॉलेज होती हैं आईटीआई के अंदर, एक होती है आपकी गवर्नमेंट गवर्नमेंट आईटीआई कॉलेज, दूसरी होती है प्राइवेट आईटीआई कॉलेज, ठीक है। अगर आप गवर्नमेंट आईटीआई कॉलेज से अगर ये Copa course जो है करते हैं तो आपको देखिए दोस्तों स्टार्टिंग में जो आपका दिल्ली आईटीआई में रजिस्ट्रेशन की जो फ़ीस लगती है वो दो सौ रुपये लगती है। फिर जब आपका एडमिशन हो जाता है ना तो उसके बाद जो है उन्नीस आपकी जो है सत्रह सौ कुछ रुपये जो है यहाँ पर लगती है, ठीक है। अगर आप जनरल के हैं और अगर एस सी एस टी हैं तो इस ये और कम हो जाता है, साढ़े ग्यारह सौ के आसपास हो जाता है, ठीक है। तो आपका यहाँ पे लगने वाला है दो से तीन हज़ार रुपये जो है आपका लगने वाला है आईटीआई में एडमिशन लेने का गवर्नमेंट। अगर वहीं अगर आप प्राइवेट से करते हैं तो तीस से चालीस हज़ार रुपये भी लग सकता है, ठीक है, वो ज़्यादा भी ये कोर्स को करने में लग सकता है, ठीक है दोस्तों, समझ गए। सिलेबस की अगर हम बात करते हैं आईटीआई कोपा की जो सिलेबस की अगर बात करते हैं तो इसके अंदर ट्रेड थ्योरी पढ़ाया जाता है आपको। ट्रेड थ्योरी के अंदर जो है फंडामेंटल ऑफ कंप्यूटर के बारे में पढ़ाया जाता है, M S Word, M S Excel, power point, ये सभी पढ़ाया जाता है। इसके बारे में आपको बताया जाता है कि कैसे यूज़ किया जाते हैं, कैसे इनसे जो है चीज़ें बनती हैं, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें आपको सिखाया जाता है कि पावर पॉइंट के अंदर आप क्या क्या बना सकते हैं, एम एस एक्सेल के अंदर क्या क्या बना सकते हैं, क्या क्या सीट बना सकते हैं। फिर विंडो ऑपरेटिंग सिस्टम भी आपको पढ़ाया जाता है, ठीक है। Database concept, software installation, cyber security, इन सब के बारे में आपको ट्रेड थ्योरी के अंदर पढ़ाया जाता है। ये मैंने छः टॉपिक हैं जो कि मैंने हाईलाइट किए हैं, बाकी और भी इसके अंदर टॉपिक होती है जो कि आपको पढ़ाया जाता है। अब वहीं बात करते हैं ट्रेड प्रैक्टिकल होता है। ट्रेड प्रैक्टिकल में आपको जो है कंप्यूटर कंपोनेंट्स एंड ओस ये सिखाया जाएगा, ठीक है। प्रैक्टिकल में डी बी एम एस सिखाया जाएगा, ठीक है, प्रैक्टिकल कराया जाएगा मतलब। उसके बाद config configuration and using networking आपको प्रैक्टिकल करके दिखाया जाएगा और सिखाया जाएगा। Computer hardware basic and software installation करना आपको सिखाया जाएगा और फ़ोटो फ़ोटो एडिटिंग, ठीक है, वीडियो एडिटिंग और डिज़ाइनिंग एडिटिंग, ये सारा कुछ जो है आपको इसके अंदर प्रैक्टिकल कराया जाता है। उसके बाद जो है एक सब्जेक्ट इसके अंदर पढ़ाया जाता है जिसका नाम होता है एम्प्लॉयबिलिटी स्किल। एम्प्लॉयबिलिटी स्किल के अंदर आपको जो पढ़ाया जाता है इंट्रोडक्शन ऑफ कंप्यूटर, ठीक है। उसके बाद जो है इंग्लिश लिटरेसी आपको इसके अंदर पढ़ाया जाता है, कम्युनिकेशन स्किल यहाँ पर पढ़ाया जाता है। उसके बाद जो एनवायरमेंटल एजुकेशन यहाँ पर पढ़ाया जाता है, बिजनेस कैसे करें और एंड हेल्थ एंड सेफ्टी के बारे में आपको पढ़ाया जाता है कि हेल्थ कैसे रखनी है और सेफ्टीज़। उस, उसके बाद अगर आप किसी स्टूडेंट को अगर आईटीआई करने के बाद जॉब नहीं करना चाहते हैं तो वो हाई एजुकेशन भी कर सकते हैं।
इसके बाद जो है आप डिप्लोमा कर सकते हैं, ठीक है। डिप्लोमा करने के बाद जो है आप लोग बीटेक कर सकते हैं, बीसीए कर सकते हैं, जावा हो गया, ठीक है, ये आपकी हाई एजुकेशन में आती है, टैली हो गया, तो ये जो है आप कर सकते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं आपका अप्रेंटिस। अप्रेंटिस जो है आप मारुति सुजुकी में कर सकते हैं, काफ़ी अच्छा ये स्टाइपेंड देता है, अठारह हज़ार रुपये लगभग स्टाइपेंड देता है। उसके बाद प्राइवेट सेक्टर में काफ़ी सारे सेक्टर हैं जहाँ पर जो है कंप्यूटर ऑपरेटर या डाटा एंट्री के बेस पर जो है आप लोग जो है लग सकते हैं। सेल है आपका। अगर जॉब रोल की बात करते हैं कि किस किस आपको क्या क्या जॉब रोल होने वाला है, तो देखिए दोस्तों यहाँ पर जो है असिस्टेंट प्रोग्रामिंग प्रोग्रामर आप बन सकते हैं, इंटरनेट ऑपरेटर बन सकते हैं, कंप्यूटर ऑपरेटर बन सकते हैं, डाटा एंट्री कैप्चर बन सकते हैं, ठीक है। उसके बाद जो है कस्टमर सर्विस ऑपरेटिव बन सकते हैं, डीटीबी ऑपरेटर आप बन सकते हैं, आपका ये जॉब रोल रहने वाला। अब बात करते हैं गवर्नमेंट जॉब जॉब ऑप्शन की, तो रेलवे में जा सकते हैं। तो रेलवे में कई विभाग होते हैं, एएलपी में नहीं जा सकते हैं, बाकी जो और जो डिपार्टमेंट होते हैं उसमें आप जा सकते हैं। उसके बाद जो जी एल गेल है, एच पी सी एल है, गवर्नमेंट का काफ़ी अच्छा विभाग है, सेल है, ठीक है ना, steel authority of India limited, ठीक है ना, काफ़ी अच्छा जो है ये विभाग है और काफ़ी अच्छा अपॉर्चुनिटी है इसके अंदर, ठीक है। तो ये चीज़ें आप कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों गवर्नमेंट में म्यूनसिपल कॉरपोरेशन है, यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं। फिर आपका हाइड्रो पावर प्लांट्स है, एन टी पी सी है, इनके अंदर जो है आप जॉब को अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं दोस्तों जिन भी स्टूडेंट को अगर आईटीआई के अंदर वो पढ़ाना चाहते हैं ना, या जो आईटीआई के अंदर जो आपके पढ़ाने वाले जो टीचर होते हैं उनकी क्वालिफिकेशन क्या होती है। देखिए सीटीआई प्लस डिप्लोमा अगर थ्री ईयर का एक्सपीरियंस है तब आप जो है आईटीआई के अंदर जो है पढ़ा सकते हैं, ठीक है। अगर आपने सीटीआई कंप्लीट किया हुआ है प्लस आईटीआई किया हुआ है और फाइव ईयर का एक्सपीरियंस है आपके पास स्टडी का, तो आप आईटीआई के अंदर पढ़ाने के लिए एलिजिबल हैं। अगर आपने बीटेक किया प्लस वन ईयर का आपके पास एक्सपीरियंस है तो आप जो है इसी तरीके से जो है आईटीआई के अंदर पढ़ा सकते हैं, या तो आपके जो आईटीआई वाले टीचर है वो पढ़ा रहे हैं। बाकी इसके अलावा भी और कई सारे जो है क्वालिफिकेशन होती है जिसकी मदद से जो है वो आईटीआई के अंदर आते हैं, ठीक है ना। तो ये कुछ क्वालिफिकेशन है दोस्तों, ठीक है। और ये था आपका ITI Copa course, ठीक है ना। आशा करता हूँ आप लोगों को हमारे वीडियो से जो है काफ़ी हेल्प मिली होगी, और जिनको भी अगर हमारे वीडियो पसंद आई होगी या कोई कमी होगी एक बार कमेंट में बता दें। और जिन स्टूडेंट को हमारे वीडियो ये पसंद आई होगी तो वीडियो को प्लीज़ प्लीज़ जो है लाइक करें और सब्सक्राइब करें, ताकि आने वाले जब भी हमारी नोटिफिकेशन होगी ना दोस्तों आप तक टाइम टू टाइम पहुंच सकें, ठीक है दोस्तों। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।